Hello all, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं आज की एनर्जी आपकी और आपके पार्टनर की किस तरह की रहने वाली है। आज आप अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचने वाले हैं, आपके पार्टनर का थॉट प्रोसेस आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। आज आपके पार्टनर और आप इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचने वाले हैं, आइए जानते हैं। आज की एनर्जी काफ़ी हाई नज़र आ रही है। जैसे भी मैं कार्ड शफल कर रही हूँ, कार्ड्स फ्लिक होकर बाहर निकल रहे हैं। तो मैं इस डेक को रैंडमली दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेती हूँ। सबसे पहले हम देखेंगे आपके पार्टनर की एनर्जी। आज आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचने वाले हैं, आइए जानते हैं। सो, पहला कार्ड है यहाँ पर एट ऑफ कप्स का कार्ड है। The next card is the devil का कार्ड है। The next card over here is three of cups का कार्ड है। The next card over here is four of wands का कार्ड है। The next card over here is ten of swords का कार्ड है। सो, आज कल की एनर्जीज कहीं ना कहीं कुछ कंटिन्यूड हैं, क्योंकि कल आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को लेकर बहुत ज़्यादा इमोशनल थे और आपकी तरफ को बढ़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उनकी मजबूरियों ने उन्हें कहीं ना कहीं रोक लिया। आज आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप से इमोशनली विड्रॉ करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर को ये महसूस होगा कि जब वो इस रिलेशनशिप के लिए कुछ कर ही नहीं सकते हैं तो इस रिलेशनशिप के लिए तड़पने में कोई फ़ायदा नहीं है। इस रिलेशनशिप में उन्हें वो सब कुछ हासिल अब नहीं हो सकता है जो वो हासिल करने के सपने देखते हैं। ठीक है, आपके जो पर्सन हैं उन्हें आज ये महसूस होगा कि जिस सिचुएशन में आज वो ट्रैप्ड है उस सिचुएशन में रहना अब उनकी किस्मत बन गई है। तो वो इस सिचुएशन पर जितनी जल्दी सरेंडर कर दें उतना उनके लिए बेहतर होगा। आज मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि ये थर्ड पर्सन जो भी है आप दोनों के इस रिलेशनशिप में, ये अगर बाहर की THIRD PARTY है तो आपके पार्टनर के साथ आज इंटीमेट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ये THIRD PARTY आपके पार्टनर को कमज़ोर बनाते हुए आपके पार्टनर के साथ फिजिकल रिलेशनशिप बनाएगी, और अगर घर की THIRD PARTY है तो ये THIRD PARTY आपके पार्टनर के लिए जो मैरिज का प्रपोजल है वो रखती हुई मुझे नज़र आ रही है किसी और के साथ। और अगर बाहर की THIRD PARTY भी है तो आज वो आपके पार्टनर को अपने साथ मैरिज के लिए मजबूर करने वाली है, चाहे वो मैरिज सिक्रेटिव मैरिज ही क्यों ना हो, लेकिन ये THIRD PARTY आपके पार्टनर को मजबूर करेगी, ठीक है। तो आपके पार्टनर आज बहुत ही टेंस्ड एनर्जीज में रहने वाले हैं। तो इस रिलेशनशिप के बारे में तो उनका एक ही थॉट प्रोसेस होगा कि अब ये रिलेशनशिप नहीं बचा है, इस रिलेशनशिप में जब ऑनेस्टी ही नहीं है उनकी साइड से तो वो क्या कर सकते हैं। वो अपनी तरफ से जितनी मर्जी ऑनेस्टी शो करने की कोशिश भी कर लें, लेकिन उनके हालात ही आपके सामने उन्हें गलत बना देते हैं। तो इसलिए आज आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, बल्कि अपनी सिचुएशंस को संभालने की कोशिश करेंगे। ये अच्छी बात है, आपके पार्टनर को आज की सिचुएशन को संभालना चाहिए, but go with the flow की एनर्जी को फॉलो नहीं करना चाहिए, ठीक है। आपके पार्टनर बैलेंस के अंदर आ जाए और ये THIRD PARTY अपने इरादों में कामयाब ना हो पाए, इसके लिए आप कमेंट सेक्शन में 222 हार्ट ज़रूर टाइप कीजिएगा, ठीक है। वो चीज़ आपके पार्टनर के लिए एक पॉजिटिव एनर्जी का काम करेगी और आपके स्विच वर्ड्स आपके पार्टनर तक जल्दी पहुंचते हैं, उनकी एनर्जीज जल्दी पहुंचती हैं। तो ज़रूर लिखिएगा 222 हार्ट कमेंट सेक्शन में। और आज ये THIRD PARTY ऐसा सब कुछ क्यों कर रही है, इसके लिए मैं डिटेल वीडियो इसी चैनल पर डालती हूँ। रात को 9:30 बजे वो वीडियो आती है, प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए ताकि आप डिटेल में समझ पाएँ हर एक चीज़ को आपके रिलेशनशिप में जो कुछ भी घटित हो रहा है। सो, आइए अब हम देखते हैं आपकी एनर्जीज आज किस तरह की रहने वाली हैं। आप अपने पार्टनर के बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचने वाले हैं, आइए जानते हैं। आपकी एनर्जीज आज किस तरह की होंगी, आप अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचने वाले हैं, इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचने वाले हैं, आइए जानते हैं। पहला कार्ड स्ट्रेंथ का कार्ड है। The next card over here is queen of swords का कार्ड है। The next card is the emperor का कार्ड है। The next card over here is eight of wands का कार्ड है। The next card over here is queen of cups का कार्ड है। यहाँ पर आज इस रिलेशनशिप को लेकर आप काफ़ी स्ट्रेंथ की एनर्जीज में मुझे नज़र आ रहे हैं। आप ये कोशिश करेंगे कि आप कोई स्टेप उठा पाए अपने इस रिलेशनशिप के लिए। आप इस रिलेशनशिप को लेकर एक पॉजिटिव एनर्जीज में मुझे दिख रहे हैं। आप इस रिलेशनशिप के लिए आज कोई प्रैक्टिकल डिसीजन बनाने की अपने लेवल पर कोशिश करेंगे और आप इस THIRD PARTY एलिमिनेशन के बारे में भी आज ज़्यादा सोचने वाले हैं। ये एक बहुत अच्छी बात है आपके इस रिलेशनशिप की, जब आपके पार्टनर लोअर एनर्जीज में होते हैं तो आप हायर एनर्जीज में आ जाते हैं। आज आपको ये महसूस होगा कि इस THIRD PARTY को एलिमिनेट किए बिना आपके पार्टनर आपकी तरफ को नहीं आ सकते हैं। तो इस एनर्जी को किस तरह से डीक्लटर करना है आप उसके बारे में सोचते हुए नजर आ रहे हैं। आप इस रिलेशनशिप में लॉजिकली आगे की तरफ को मूव करेंगे, डिसिप्लिन तरीके से आगे की ओर मूव करेंगे। आप इस रिलेशनशिप का कंट्रोल अपने हाथ में लेते हुए मुझे नजर आ रहे हैं।
आपको ऐसा लगेगा कि अब आपको खुद से इनिशिएटिव उठाना चाहिए अपने पार्टनर से बातचीत करने का, क्योंकि आपके पार्टनर तो ऐसा कोई इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं। आप कब तक इसी तरीके से वेट करते रहेंगे? आपको अपने पार्टनर के लिए एक मूव ले लेना चाहिए। इस तरह का आपका कुछ थॉट प्रोसेस रहने वाला है। हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग अपने पार्टनर को आज कॉल या मैसेज करें, सामने से कुछ अच्छा रिस्पॉन्स आपको नहीं मिलने वाला है, लेकिन आप फिर भी अपना कॉल या एक मैसेज ज़रूर करेंगे अपने पार्टनर को। और एक चीज़ और है कि आप अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा हाई टोन पर नहीं लेकर जाएंगे, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा कि अगर आप अपने इमोशंस के बेसिस पर अपने पार्टनर से बात करेंगे, बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होकर उनकी सिचुएशन को जानने की कोशिश करेंगे, तो आपके पार्टनर कहीं ना कहीं घबरा जाएंगे। तो आज आप अपने इमोशंस को सप्रेस करके एक बहुत ही प्रैक्टिकल तरीके से अपने पार्टनर को अप्रोच करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। सो, आप बहुत समझदार हैं, समझदारी से आज की एनर्जीज को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.